जैने दोस्तों मैं हमके सिर्वास्तों और इस सेल में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों आज का जो लेशन है वो है भारत के प्रमुक राष्ट्य पार्क और अभ्यारत यहाँ पहले मैं बता दू कि राष्ट्य पार्क और अभ्यारत किसे कहते हैं जैसे मानली जीए हम लोग कहते हैं कि वन जीव हैं और उनकी सुरच्छा जोलरी है इसके लिए जो आरचित छेत्र होते हैं उसे ही अभ्यारण कह सकते हैं अब ये अराश्ट्य पर्क जो है अभी भारत में 105 है अब 105 याद करना बढ़ा मुश्किल हो जाएगा इसलिए मैंने म बता दू कि ये जो लेशन है ये आपके लिए बहुत ही जादा महत्व रखता है कारण क्या है कि लगतार आप 5-6 साल से कोश्चन कोई भी पेपर देखिए PCS देखिए जैसे यूपी पुलीस में अभी हाली में दो कुश्चन आयता है वी पेसी में हमेशा कुश्चन कुश प्लस मैं बातों ही बातों में बहुत सारे हैसे से फैक्ट बताऊंगा जो आप जरूर उसका नोट्स बना लिजेगा जो आपके आगे काम आएगा चलिए फिर सुरू करते हैं मैंने यहां पर भारत का मांचितर बनाये हुआ है अगर खराब बना होगा तो भानव को समझ लीजेगा बस समझाने के लिए मैंने बनाये हुआ है और बहुत सारे ट्रिक भी है क्योंकि हर इजाम में यही आता है कि यह वाला अभ्यारण किस रा प्राइब करते हैं उत्राखंड में है आपका जीम कॉर्वेट ठेक और एक राजाजी भी है पहले जीम कॉर्वेट के बारे में यहां भारत का पहला राष्ट्यूड्यान है इसका सबसे पहले नाम था हैली नेशन और यहां रामगंगा नदी के किनारे श्थी थे एक 72 में बाग रिज़र्व छेतर chilli यानी परियोज़्था चरू हुआ था तो पहला यहीं जीम कॉर्वेट गीर ऑध़ सुरूं क्या गया अघ्यड़ा है इंडरा गंधी समय में किया गया था और किसके योग्दान से तो कैलास सांखला की योग्दान दो कैलास शंकला को भार का Tiger Man भी कहा जाता है आगे दिखते हैं यहां मैंने दिखा वाए हिमाचल पर्देश हिमाचल पर्देश में रोहीला है करें में अब यहां सुरूर होते हैं जामकश्मेर ठेक कास्मिलवाई आए दिरुघ ऊसमिल कुछ खास अभ्यारन जो या राज्क पार्क है कुछ खास जानवरों के लिए जादा फिर्मस्ट जैसे सबसे बड़ा सबसे बड़ा अभ्यार है या राष्टे पर है आगे देखते हैं पंजाब और पंजाब में अबोहर ज्यादा नहीं आता ज्यादा फेमस भी नहीं है लेकिन अबोहर याद रखिएगा अगला है यहां हर्याना अब हर्याना अपने फिलिप देखा होगा रे सुल्तान सुल्तान सल्मान खान का था और वो हमेशा हर्यानी भासा बोलते हैं तो सुल्तान पूर देख रहे हैं सुल्तान पूर कहा है तो हर्याना में है तो सुल्तान क सब्सक्राइब तो इसका ट्विक याद रख लीजेगा भासकर के घर राज्य है एक देनी भासकर भी आता है नीच पेपर तो भासकर के घर राज्य है यानि राजस्तान सबंएं भास वुल्ड साल से हो जाया सरिस्का यह पक्रीव का से हो जाया कुल और रह से उड़ा हो के से के वलादेव के एших ज고 है घृषपुर में हो प्र Was का से हो जाएगा घाना तो इतना साही से याद हो सकता है भासकर के घर राज है आगे देखते हैं घुजरा यह रहा गुजरात में बहुत पहले सुनावा केजी एंड गेजी एंड तो गुजरात में कचकारन किसके लिए फेमस है बड़ी जाना फेमस है गदहा के लिए और जी से हो जाएगा गीर गीर भी बहुत फेमस है आता है कि एसी आई कि सीन कहां मिलते हैं तो गीर में और न से हो जाएगा नल स्रोवर देखें बिलकुल असान है याद करना बस हेंट याद रखिए और आपको याद वह इधर देखते हैं महारास्थ है और महारास्थ में बोरी वली है मैंने नहीं खाबाए बोरी बाली पेच है इसलिए है कि यह भारत का सबसे छोटा पाग रिजर्व छेत्र है ठीक आगे है यहां पर देखिए करनाटक और महारास्थ में गोवा है गोवा में भागवान महाबीर अभ्यार यादि राष्ट्य पार्क कहां है तो गोवा में ऐसे महाबीर जब आता है तो उनको दिमांग हम कहां है तो गोवा में अलों अब करनाटक में सब्सक्राइब नगरवसा करनाटक में यह रिखावाए ट्रिक नगरवसा करनाटक में तो यह हो जाएगा नज से नौघव बनेदे लिए और साह से हो जाएगा सूमेश्वर अब तुम भद्रा नदी नाम से आपका भी है नेक्स्ट नीचे देख रहें केरल केरल में पिरियार और पिरियार फेमस्क्यू है तो हाथी के लिए पिरियार याधी रख लिजेगा नदी जील सब कुछ बांद बांद सब पिरियार है और इंग्जाम में आता भी है कि पिरियार कहा है तो केरल इधार देखते हैं तैमिलाडू में मुद्दू मलाई इंद्रा गान्धी बैदांत गल्व में इसको यार कैसे करें इंद्रा गांधी मलाई खाई और वेध पढ़ीं रिया का पे भाई तमिलाडू यहां है आपका आंधपर देश और यह भारत का सबसे बड़ा बाग रिजर्व छित्र है इधर देखते हैं उडिसा है उडिसा में क्या क्या है वह सबसे बड़ा लेगुन जी आपका चिलिका है और चिलिका में आपका वो क्या लुक्त है लौ सेना का प्रस्चन केंद्र में स्थित और यह एक पक्षि विहार भी है तो पुरिसा में चिलिका अगला सिमली पाथ यहांथी के लिए फिर्मासे शिमली पाथ यह बहुत बार इसाम आचुका है और तीसरा है भीतर कनिका भीतर कनिका देने का रिजन था क्यू अब और यह उलीवे लिडिले यह कच्छुआ का नाम है यह दच्चिन अमेरिका से वह दच्चिन अमेरिका का है और भारत में पाई जाता है कहां पर भीतर कनिका में और एक एक नदी है धारा है इसको मुझते हैं गहिर मात्रा गहिर मतलब अंदर धितर मतलब भी अंदरे होता है यह दोनों फिक्ट याद रखे कहां मिलता है तो उड़ी साम आगे इदर देखते हैं पस्चिमंगाल में रह देजिए असाम में असाम में मजाक हो गिया यानि मजाक याद है तो देख लिए आगे मा से मानस जा से चलता पड़ा और का से काजी रंगा और यह दोनों फेमस क्यों है एक सिंग का गेंडा मिलता है ठीक आगे देखिए और राचल प्रदेश में है नाम दफा नाम दफा फेमस क्यों है या विश्व में सरवादी कुचाई पर इस्थित बाग रिजर्व छित्र है क्या है नाम दफा और यहां पर यह जो मैंने गूल खिरा हुआ है वह है मेघाले और मेघाले में है नागर नोगर वाईले मेघाले में और एक मिजोरम में भी है दामफा नाम से आगे देखते यूपी है ठीक यूपी में दो अभ्यारन फेमस है एक है चंद्रप्रभा और दूसरा है दुधवा ठीक लास्ट मैंने यहां पर नहीं लिखा हुआ एंपी एंपी वाला भी दो है most famous है और वो कौन-कौन से देख लीजिए एक तो है बांधव गड़ ठीक और दूसरा है काना काना किसली ठीक है बांधव गड़ और काना किसली कहां पर तो एंपी में यह तो famous है ही साथ में एक और भी आता है जेव मंडल जैसे भारत का सबसे पहला जेव मंडल कौन है जेव मंडल का मतलब होता है जिसमें सभी चीज को समच्छन दिया जाए बेड़ पौधा वन जीव सब चीज का उसी को बोलते जेव मंडल तो वो देहा है आपका निलगीरी छित्र जो है वो भारत का पहला जेव मंडल छित्र है ऐसे पूरे भारत में करीकर अठारा है पू कि Washington है यहां का प्रस जानते होंगे झाल को सब्रस जानते हैं को यहां कर राष्ट्य पार्क साउथ याद रखिएगा और इस वीडियो को जरूर एक बार या दो बार देख लीजिएगा कि हर एक्जाम में आता है मेरा बात आप अगर नहीं मानते होंगे तो कोई बात नहीं लेकिन अगर मुझे मानते हैं तो आपने देखा होगा मैं ऐसा ही साई डाका बनाता हूं जो आपके एक्जाम के लिए ज्यादा फैर्दमंध हो चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं जहें